स्थावल करू निते तारू इस सूजी स्थावल करू निते तारू स्थावल करू निते तारू इस सूजी स्थावल करू निते तारू आज सवारे साध सुनी तव महिमा करू प्रभुतारू स्थावल करू निते तारू स्थावल करू निते तारू इस सूजी स्थावल करू निते तारू प्रिय मित्रो ट्रांस वर्ल रेडियो द्वारा प्रस्तुत स्थावन बाईवल अभ्यास कार्यक्रम मा हूं आपनो आवकार करू छू मनुष्य आजे सत्यानी सोध मा आम तेम भटक तो फरे छे जेती तेने मनमा सांती मरे कारण के मनुष्य पोताना जीवन थी खूस न थी कोई धन्दोलत मा सांती नी सोध करी रहो छे तो कोई धार्मी कामो करी ने पोतानी जातने खूस करवानो प्रहत्न करी रहो छे अने तेमा खुसी औने आनंदने सोधी रहो छे आजे दरेक ने जीवन मा अनिश्चित्तानो भई लागे छे एक विध्वान आ प्रमाने कहे छे इश्वर्ना वच्चन मा जे आनंद छे ते आपने इश्वर्मा आनंद करवा तरप लई जाई छे अने इश्वर्मा आनंदित थवाथी भई दूर थाई छे किटलू सरस खरुने मित्रो एटला माटेज आपने स्तवन कार्यक्रम मा प्रभुना जीवन्त वच्चनों अभ्यास करी रहा छे अने मित्रो आपने जिटलो वधारे वच्चनों अभ्यास करी सु एटला वधारे प्रभुमा आनंदित रही सक्की सु कारण के इश्वर्नु वच्चन आपना जीवनना सव थी मोटा सत्रू पाप थी आपनने छुटकारानों मार्ग बतावेशे। ते तेना उपायोंने आपनी समक्स प्रस्तूत करेचे जेनों आपने क्रम वार अभ्यास करी रहाचे। प्रियमित्रों अभ्यास मा जता पहला हुँ तमने फरिधी याद देवडावी दाओ के आवर से ट्रांस वर्ल्ड रेडियो इंडिया मार फते अधारमी सप्टेमबर ना रोज हिब्रोंना पत्रना आधारे बाइबल क्वीज थावानी छे। आप आपनू रजिस्ट्रसन जडब थी नोधावी देशो जेथी करी ने आप आक्वीज मा भाग लई सको। हिब्रों उने पत्र जेशे बाइबल मा नवा करारना विभाग मा हिब्रों ने पत्र जेशे ना पहला द्यानी सात्मी कलम्त में जोओ। अई लखवा मा आवशे के दूतो सबंधी तो इश्वरे आम कहिवातू। इश्वर पुताना दूतों ने वायू रूप अने पुताना सेवकों ने अग्नीनी ज्वाडा रूप बनावे शे। अवे आजे संदर्भ शे ये बाईबल मा जुना करार ना विभाग मा आवेल गित सास्थ्र ना पुस्टक ना एक। चार नंबर ना अध्याईनी चौथी कलम मातिलेवा माव्यों शे मित्र, देव दूतो प्रभुना शे, तियो प्रभुना सेवको शे और प्रभुना बक्तो शे, हिब्रुओने पत्र नो लेखे एक बाइबल माना जुना करार ना विबाग माते ही, आब दा संदर्वो टाकी साबित करेशे के प्रभुई सुख्रिस्ट देव दूतो करता चडियाताशे, तमि जूओ मित्र, हिब्रुओने पत्र ना प्रथम बे अध्याईयो के ट्ला वधा महत्वनाशे, आ बे अध्यायो वर्त्मान समयमा, विश्वास्यो माटेना प्रभुई सुख्रिस्टना अवर्तमान पड़े इश्वर्ना जम्णा हाथे जीवंत इसुख्रिस्त मिराजेला छे ए हकीकत्ती सबान होवूं के लूब अवश्यक छे आपना माटे मित्र इसुख्रिस्त मारा करता वधारे वास्तविक छे कारण के आवती काले हूँ क्या हुआ इश्वर्ने जम्णे हाथे रेवाना छे इसुख्रिस्त वास्तविक अने जिवंत प्रभूशे हिब्रु लोको माटे देव दुतो बाउच महत्मना आता कारण के हिब्रु बाइबल मना जुना करार माथी सुपरिचिततता इसम्जीश काई विबाबच हिब्रु लोको देव दुतोने इश्वर्ना राज्य सन्नी तद नजिक जोता आता इश्वर्ना अगरां बता सेवको अने संदेस वाहको ने देव दुतो दर्शन आपिव हतु एवो हिब्रु लोको ये वाचिव हतु हिब्रु लोकोने मन देव दुतो अत्यंत महत्मना आता में अगाव काई उछे मित्र एप्रमाणे हुँ नथी मानतो के आपना समयमा प्रभी सुख्रिस्तनी मंदली माटे देवदुतो नू कोई सेवाकार्य होई हुँ नथी मानतो के इश्वर नदुतो मानसोने देखाता होई ना गमे तेम पन मानवी कदी देवदुत बनता नथी मित्र इश्वरे द्रश्य तेमज अद्रश्य स्रुस्टीनू सर्जन कर्यू छे इश्वरे पोते कॉलोसी लोकोने लखेलो पत्र पहलो अधियाई सोड मी कलम तमे जुओ मित्र तेमनी मार्फतेज इश्वरे स्वर्गिय शक्तियो तेमनी मार्फतेज इटले प्रभू इसुख्रिस्टनी मार्फतेज इश्वरे स्वर्गिय शक्तियो प्रभूता आधिपत्य ने सत्ताव सहित आकाश अने पृत्वी परनी सर्व द्रश्य अने अद्रश्य वस्तूनू सर्जन करियु इश्वरै इसुா ही इसुक्रीस्त नी माम्पते और इसुक्रिस्त माते शर्व वस्ति व ऊथ्पन करें। इश्वरे स्वर्गिय शक्तियो उत्पन करी जे मानस्थी उपर शे तमे अने हूं मित्र जे विश्व मा रहिये छे विशे प्रभी सुख्रिस्ते योन अनुसर सुप्संदिस चौध मुधिया बिजी कलम मा कायू शे बाइबल मा नवाकराल ना विबाग मा के मारा पिताना गर्मा घणा उर्डा छे अवे श्वर्गिय सक्तियो आ उर्डा मा रहे छे तमे अने हूं मित्र स्वप्नमा पड़ ना कल्पी शक्या ने इटला विशाल विश्वन विश्वरे सर्जन करिऊ अरे 21 मी सदिना पारंगत वैगना निको पन सुपर कॉम्पिटर नी मदद होवा छेता आका विश्वनो ताग हजी मिलवी शक्या नती मानवी उतक्रांती पामिने कोई प्राणी माथी मानव अवस्था पामिने नती मित्र विश्वमा तत्वो छे प्राणी पंखी छे मनुष्य छे अने आत्मिक शक्तियो छे विश्वमा मानवी थी उतरती औ मानवी ती चडियाती स्रुस्टी छे, मानवी कहीं कोई पशुमा थी उतकरांती पामिने मानव नती बनियो मित्र, मानवी क्यारे देवदुत पन नती बनियो के नहीं बने? दूत शब्द तो मूल ग्रिक बाशाना एगे लोस शब्द उपरती उतरी आवेश जे मानव संदेश वहक अने दैवी संदेश वहक माटे वापरवामा आवेश बाइबल मा आपने जो ये मित्रत वधी भावतिक स्रुष्टी बताववामा आविशे ने विश्वामा देव दूतो नी संख्या केटली छे तेनो ख्याल आविशक एम नथी बाइबल तो तेवोने आकासना सैन्य तरीके वरणावेश एनो अर्तेवो थोयो के तेवोनी संख्या अगणीत छे दूतो नी सं संख्यामा ना तो वतारो थाय छे, ना तो घटाडो पर आपनने ख्याल नथी, कि देवधूतो नी संख्या किटली छे इश्भरणी योजाऴ मा देवधूतो नो महत्मनो भाग छे अने आपने जोई ये शे तो प्रभुईसु ख्रिस्त देवदू तोती चड़िया था शें हवे तम्में मित्रमारी साथे आगाड हिब्रु लोकोने लखेला पत्रना पहला अधियनी आठमी अने नौमी कलम जुओ परन्तु पुत्र इटले के प्रभुईसु ख्रिस्त माटे इश्वर कहे छे हे इश्वर तारु राज्यसन सदा अटकी रहो तु तारु राज्ये न्यायती चलावे छे तु सत्यने चाहे छे अने असत्यने दिक्कारे छे तेथी इश्वरे तारा इश्वरे ताने पसंद कर्योशे अने तारा साथी दारों ने आपेला आनंद करता विशे आनंती अभिशिक्त कर्योश आ कलम मामित्रा गित सास्त्रन नुझे पुस्तक चेने बाइबल मा जुना करारना विबाग मा एना पिस्ताडिसमा दियानी छट्थी औने सांतमी कलम नो संदर्भ टांकुमा मा आवेश जे दर्शावी छे के गित सास्त्रनों पिस्ताडिस्मू गित एक महान मसीही स्तुती गांच तमें पहली ज कलम जुओ बाइबल मा जुना करारना विबाग मा आवेल गित सास्त्रनों पुस्तक पिस्ताडिस्मू अधियाई पहली कलम त्यां कैचे मारू रदय उत्तम विश्राइथी उभराय जाएचे जे कविता में राजाने माटे लेके इश्वरने माटे रची छे ते हुम बोलूँच मारी जीब लहियानी कलम जेवी चपड़ आगित सास्त्रनों पुस्तक पिस्ताडिस्मू अधियाई कैचे के दाउद ना वोंश मा न्याई धुरने राज करनार एक महान राजा आउनार शे राजा दाउद आ बाबत थी इटलो बतो रोमान चे थाई गयो के एणे आ पिस्ताडिस्मा अधियानी पहली कलम प्रमाणे उद्गारों काड़िया दाउद जाने एम केवा मागेशे के आ राजा विशे लकीने हुँँ वरनन करू ये करता तो बोलीने वदारे सारू वरनन करिश्र कोग एमचे आ आउनार राजा हेब्रो ने पत्र प्रमाणे प्रभु इसुख्रिस्त शे मित्र इसुख्रिस्त न्याई थी राज्ये चलावशे इश्वरे पृत्वी पर कोई देवदूत ने राज चलावानो अधिकार न दिया आपे मित्र आ नवमी कलम प्रमाने तमे जुओ हेब्रु लोकोने लखलो पत्र पेलो अधे नवमी कलम तो एमा प्रभू इसुख्रिस्त विशे इश्वरना श्रब्दो टांकता केवमा विशे के तु सत्यने चाहेश अने असत्यने धिकारेश जो तौमें मित्रा वीधान के त्लू बदू जबर जस्त शे आ गसाई गएली पृत्वी पर सत्यने चाहनार अने असत्यने दिक्कारनार राज शाश्रा का राज करे ये परिस्तिती नी जरा कल्पना तो करो अब आ नो मी कलम मा इश्वर पिता प्रभु इसुख क्रिस्त ने इश्वर तरीके संबोधन करता कैशे के है इश्वर तारू राज जैसन सदा तकी रहो इश्वर पिता इश्वर पुत्र प्रभू इशु खृस्त ने इश्वर तरीके संबूदेश शु तमे ए सत्यनों नकार करवा इच्छो मित्र के इशु खृस्त मानव देहमा इश्वर छे जो तमें नकार करो तो एनो अर्थ ये थाए के तमें स्वयाँ इश्वर नो नकार करो श इश्वरे पोते इसुख्रिस्त ने इश्वर कया श तमें इसुख्रिस्त ने के उसंबोधन करवा मांगो श तमारी तो मने खबर न थी मित्रा, पढ़ू प्रभू इसुकृिस्त ने इश्वर मानूँचौौौौौ इसुख्रिष्द मानों दिहमा इश्वर्षे। इसुख्रिष्ड देवधुत थी सब्सक्राहब ुभ्ति तरग श्रं। आजाने प्रभुवना प्रभुशे मित्रा आजान ची जिनान शीखी घंधरा सत्यनी साथ चालू रात ना पौर ना धोर अन्धार्मा तॉण जूए मने एम मान। रात ना पौर ना धोर अन्धार्मा तॉण दूए मने एम मान। एक जे देव छे ते मने देख शे चक्षुत ना सदा शुद्ध जान। देव ना जान थी जान शीखी घंधरा सत्यनी साथ चालू देव छे स्वर्ग मां बैभवे शेष्ट छे पापने क्रोध थी ए निहाडे। भूतड़े काम जे विश्व माटे करे प्रेम द्रस्खीत की सर्व भाडे। देव ना जान थी जान शीखी घंधरा सत्यरी साथ चालू कोई मुक्ती प्रभु आपथी आत्वा राह जूए नकी पूर्ण प्रीतें कोई मुक्ती प्रभु आपथी आत्वा राह जूए नकी पूर्ण प्रीतें ते कहें दोड़ जे ख्रिस्थ की सूकने एक हरो आशरो सर्वरीतें देव ना ध्यान की ज्यान शीखी घंधरा सत्यरी साथ चालू देव ना ध्यान की ज्यान शीखी घंधरा सत्यरी साथ चालू तर्भदा सत्यरी साथ चालू इसुकृस्त विशे कहूं चेँ गई हॉचँ जो अश्रु कहूं चेँ लुक अनुसर शुप्संदेश नंहाद्या अनि 32. prepare यसु पुरुवच दाविद नी माफक प्रभू तेने राजा बनावशे अने ते याकोब ना वोंश जनो सार्वकालिक राजा बनशे तेना राज जनो कदीपन अंत आवशे ने आ प्रभू इसुख्रिस्ट एक दिवस समगर विश्ववव पर राज कर शे मित्र ये विशे जो तमारे खातरी करवी होई तो फिलिपी लोकुने लेखेलो पत्र शे बाइबल मा नवाकरार ना विफाग मा विजो अधियाई नौ मी अने दस मी कलम जो शुकेज आ कारण थी इश्वरे तेमने अटले के प्रभू इसुख्रिस्ट ने सर्वुच्च स्थाने मुक्या अने सव नामोमा स्रेश्ट नामा आप्यू आथी इसुख्रिस्ट ना नामना मैमाने अर्थे आकाश्माना पृत्वी परना तदा पृत्वी तड़े ना सव घुटने पड़े अने इश्वर पिताना मैमाने अर्थे सव जाहर मा प्रगट करे के इसुख्रिस्ट तेज प्रभूष इसुख्रिस्ट नुराज्येसन सदाट कीरे शमित्रा इश्वर नी योजना बाइबल माना जुना करार ना विबाग मा छ ठेक शमुएल ना बिजा पुस्तक ती जोई शकाई छे मित्रा तमें मारी साथे साथे जुओ बाइबल होई तो जुना करार ना विबाग मा शमुएल ले लखेलू बिजू पुस्तक साथ मों दियाए बार थी चौद कलमों दाउद ने आके वम आविजे के जहरे तारा दिवसो पुरा थशे ने तू तारा पित्रू भेगो उंगी जेशे त्यारे हूँ तारा पछी तारा पेट मा थी निकणनार तारा संतान ने उबो करिश ने तेनू राज्य हूँ स्थापिश ती मारा नामने सारू घर एमा पन तमे जू अमित्रतो यशाया संदेश वाहके प्रभी सुक्रिस्तना जन्मा आगाओ साच्सो वर्षो पेला भविश्य वानी उच्चारी यती नौमो अधियाए तमे जू छट्टी ने जातमिकलम केम के आपने सारू छोकरो अउतर्यो छे आपने पुत्र अप्पमा आव्यो छे तेनी खांद पर राज्य धिकार रहशे अने तेनी अदभुत मंत्री पराक्रमी देव सनातन पिता ने शांतेन सरदार ए नाम आप्पमा आउशे दाउधना राज्य सनू पर तेना राज्य उपर तेने इंसाप तथा नियाईपणा थी ते समय थी ते सर्वकार सुधी स्थाप्वा तथा द्रड करवा सारू तैनी सत्तानी वृद्धिनो तथा शांतिनो पार्यशने सन्योना देव यहोवानी उतकंठाथी आथशे आई हीब्रू लोको ने लखेला पत्रना पहला द्यानी आठ मी आने नुमी कलम्मा मित्र इबाबतु परफरिती पार्मुकोवा मावे शे के प्रभू इसुख्रिस्त नु राज अविनाशी शे अननत जे इसुख्रिस्त इश्वरे करेला करार प्रमाने अने इश्वर ना स्वर्गमा थे नहीं करवा मा आवे लूक अनु सरसुख्षंदिस बाविस्मो अध्याय अने त्रिस्मी कलम्म तमे जुओ अने पीशो अने तमे इस्राइलना बार कुडोनो नहीं करवा माटे राज्यासन पर बेस्षो वारू अपने आगल वदिये हीब्रू लोकोने लख अने तारा हाथो बड़े आकाशनी रचना करी ए बधा तो नास पामशे परन्तु तू कायम रहशे तेवो तो वस्त्र नी माफक जिर्ण थाई जेशे तू तेने पुशाक नी जेम बाडी देशे अने तेवो वस्त्र नी जेम बदलाश परन्तू हम्मेशा जिवो छे तेव बोज रहशे अने कदी वयो व्रुद्ध थर्षे ने आकलमु मा मित्र गिच्छास्त्र नुजे पुस्तक्षे बाइबल मा जुना करारना विपाग मा एन एक सो बे नंबर ना धियनी पचिस्ती सत्याविस कलमो नो संदर्भ टांकवा मा आविश प्रभी सुख्रिस्त सुर सर्जवामा आवेल सर्जन छे जारे इसु ख्रिस्त तो स्वयों सर्जन हार्ष अकाश अने प्रुथवी स्वर्जवामा आवेली स्रुस्टी ने पुशाकनी झेम वालीले वामावश इविधान प्रगट करे छे के प्रुथवी कायमी नथी औने अविनाशी पन नथी ग्र अनेटले सर्जवामा अवेलिस रुष्टिना कोई पन पात्र ने इसुख्रिस्त करता वदारे महत्व आपपुना जोईए बदलाती चेती दुनियामा एकला प्रभु इसुख्रिस्त जमित्र आपनी सलामतीश आदुनियामा गमेते बने अथो आदुनियानों गमेते थाए पन प्रभु इसुख्रिस्त तो अवी चड़ अटल जो आपने इसुख्रिस्त पर परोसु राखिये तो आपने संपुर्णा सलामत छिये कारण के समग्र विश्वमा आपने सौथी वधू अवी चड़ अने कर खड़क रूप इसुख्रिस्त पर हुँ उभो छू अन्य कोई पन पायो सरकती रेती समान छे नकर खड़क रूप इसुख्रिस्त पर हुँ उभो छू अन्य कोई पन पायो सरकती रेती समान छे हवे मित्र इसुक्रिस जेवा छे तेवाज रहेशे एनो अर्थ शो थाईशे अटल अथवातो अवी चळ होवू एटले एवाने एवाज रहेवू आनो अर्थ तो ए थाईशे मित्र के इसुक्रिस्त नू चारित्र इसुक्रिस्त नू व्यक्तित्व अने इसुक्रिस्त ना गुण लक्षणों क्यारेई बदला शने, क्या बदला ता नथी, इसुख्रिस्त नो प्रेम आपने सतत मरतो रेश, इसुख्रिस्त एमनो प्रेम आपने सतत बतावता रेश, इसुख्रिस्त आपना प्रत्ते हम्मेशा नियाई सहिष्णू अने दयालू बनी रेश, जो के आपने तेने लायक ना होवा छत्ता पण इसुखरिस्त अविचर छे अटल छे ए माटे आपने तेमना आबारी रेवू जोईए इसुखरिस्त जरुने समय हम्मेशा आपनी मदद करेश हम्मेशा आपनी मदद करता रेशे आपने नाकाम्याब बनी जेए तेरे इसुखरिस्त अपने माफी पन धरेश वारू आपने हवे तेर मी एने चौध मी कलम जोईए लख्यू छे यहां हिब्रुलोकोंने लखेलो पत्र पेलो अधिया तेर एने चौध कलम इश्वरे कदी पताना दूत ने एम नथी कयो के हूँ तरा दुश्मनोंने तरा पक मुकवानु आसन न बनाव तियां सुधेतू मारी जमनी तरफ बैस तो पछी दूतो कौण शे तेवो तो इश्वर नी सेवा करनार आत्माओ तथा जेवो उद्धार ना भागिदार लोकोनी मदद करेशे तो अपने मित्रा आ कलम जेवी चे एवी जरावांचिया देव दूतो जेवो उद्धार ना भागिदार बनवाना चे तेवोनी मदद करशे आ कलम बविश्यमा प्रभुईसु क्रिस्तनी मनड़ी उपराकाशमा उचकी लिवा माउशे ए पच्छी इ यहुदी लोकोनी फरिती मुलाकात लेसे ए अर्सा साथे सबंतर आवेश आ कलम के यहुँ नदी कहती के देव दूतो अत्यारे जे लोको उद्धार ना भागिदार बनेशे तेमनी मदद करेशे ना ना तमें जूओ इश्वर पोतानी योजना अनुसार आगडवदेश इसुख्रिस्त राजा छे अने देव दूतो प्रजा छे इसुख्रिस्त सर्जन हार छे जारे देव दूतो सर्जन छे इसुख्रिस्त ना दुश्मनोंने इसुख्रिस्त नू पायाशन बनाववा मावे त्यां सुधी अत्यारे प्रभी इसुख्रिस राजुई रहा छे इ इसुखरिस्त ना देवत्व ने अने इसुखरिस्त नी सर्वोच चताने आपनी समक्स केवा अखुल्या करेश। इसुखरिस्त देव दूतो करता चड़ियाताशे। प्रियमित्रो, सु तमे एब आबतनी नोद लिधी के हिब्रोणा लेखक जे प्रभुईसुखरिस्त भी से चर्चा करी रहाचे, तेमने जुनाकरार ना विवीत स्थडोथी, प्रदसित अने प्रमानित करी रहाचे। जेमनावी से सेंकडो वर्सो पहला पवित्र सास्त्रमा उल्लेक करवामा आवियो शे। जुनाकरार मा एक हजार वर्सो पूर्वे जे लखवामा आवियो हतु, अने जेनावी से बविश्यवानी करवामा आवियो हती, जेनावी से आपने जोई गया, ते सर्भ प्रभुई पूरी थेली जोवा मडेशे भाला दर्शकमित्रू आज तो पवित्र सास्त्र बाईबल नी सत्यतानू प्रमाण छे के आईश्वर नू भचन छे जेना उपर आपने भरोसो करी सक्ये छे बविश्यमा थनार घटनाओ विसे मात्र इश्वर जान छे तेनी सत्यताज बाईबल ने विश्वास नियताने प्रगट करें छे त्यार बाद हिब्रो ना लेखक प्रभु इसुज जीवन्त छे तेना प्रमाणों आपी ने तेमने स्वर्ग दूतो करता स्त्रेश्ट साबित करें छे एक वात ध्यानमा राखो मित्र के स्वर्ग दूतो करता स्त्रेश्ट मात्र इश्वर ज होई सके इश्वर पो ते प्रभु इसुना रूप मां मानव बनीने आविया जे थी ते वो आपना पापनो दंड चुकवी सके इश्वर ध्वारा पाप मां थी मानव मुक्ती नी जे अद्भूत व्यवस्ता समग्र संसार माटे करवामा आवी छे ते खरे खर आश्चेरे जनक छे ते आखा जगतना सर्जनहार और उद्धार करता छे और जे कोई तेमना उपर विश्वास करे छे तेमने अनंत जीवर मड़े छे आवो आवा महान व्यवस्ता करनार इश्वर ने धन्यवाद आपिये और प्रभू इसुने पोताना उद्धार करता तरीके स्विकारिये इश्वर आपने आशिश आपो आमेन सु तमने आ कार्यक्रम गम्यों अत्यारेज अमने मिस्कोल करों तमे पने इस विजेता बनी शकोंची इस विर्स आपने मिस्क विर्स आंची